हे गाइस तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप Vivo V29 Pro में always on display को कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है। फ़ोन की सेटिंग्स में जाने के बाद गाइस यहाँ पर गाइस एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर। आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर गाइस आपको देखने को मिलेगा Always on display, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको सबसे ऊपर Always on display का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसको यहाँ से आपको इनेबल कर देना है। एंड गाइज इसके नीचे आपको ऑफ स्क्रीन स्टाइल्स का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, तो आप अपने हिसाब से इनको Always on display पर सेट कर सकते हैं। काफ़ी सारे स्टाइल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद गाइज आप वापस आएंगे तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले मोड का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, तो आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। एंड गाइस वापस आएंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, phone, message, WhatsApp, Facebook, Gmail. अगर गाइस आपको इनका नोटिफिकेशन आपकी Always on display पे चाहिए तो आप यहाँ से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, और अगर नहीं चाहिए तो यहाँ से आप इसको हटा भी सकते हैं। तो बस गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही था। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और अगर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep smiling.
Please subscribe to my YouTube channel, guys. Whatever.